नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते मांकर राश्री वालों दोस्तों क्यों लोग आप से जलते हैं कुछ तो खाश होगा आप में तभी तो लोग आप से जलते हैं जिया दोस्तों आज के यह वीडियो आप शिबी के लिए बहुत ज़्यादा महत्पुन और बहुत ज़्यादा खाश रहने वाली हैं इसलिए दोस्तों आप इने बिल्कुली मिशना करें और शुरू से लेकर अंत तक दिखेगा कि दोस्तों आज के इस जिवनकाल में लोग जो हैं एक दुश्ये को देखकर बहुत ज़्यादा जल रहे हैं जिया दोस्तों आप शामने वाले से ज़्यादा अच्छा कमाने लगे कुछ अच्छे कारी उनसे करने लगे तो दोस्तों उनकी नजरों में तो आप रहेंगे लेक दोसों उनकी नजरों में आप खटकने लगते हैं कि दोसों वह आपके पेशे आपके रुत्वे को देखकर बरदास्थ नहीं कर पाते हैं। दोसों और आपको उपर बढ़ने में आपके अंदर की अच्छाई का शबसे बड़ा हाथ है वही आपको शबल बना रही है जिसके कारण दोस्तों बहुत ही आप आगे तक निकल रहे हैं जे दोसों आपको बिता दे बुरी नजर वाले आपको नीचे करने की कोशिश में लग जाते हैं की आपको बरबात करने की वह कश्मे तक हा लेते हैं झाना। यह नहीं हम आपको कुछ में नहीं देंगे कश्में तक खालेते हैं यह न parentheses लोगों से बचाईगा आगे इस वीडियो को अंत तक दिखेगा वीडियो के अंत में एक बहुत अच्छे उपा है जिने गर आपने जुन में उतार लेंगे तो दोस्तों जो लोग आप से जलते हैं वे आपकी जुनकाल से वाकर ही दूर हो जाएंगे और आप उन्हें मुक्ति पाएंगे जे दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यदा महत्पन होगी आप इन्हें अंत त दोस्तों आपको करेंगे तो आपको बताना चाहेंगी यह के लिए दिखावा करना बिलकुल भी पशन नहीं आता जिया दोस्तों आप लोग जो है दिखाव में नहीं आते हैं और नहीं दिखावा करते हैं और दोस्तों इसका एक रीजन यह भी है कि जब भी आप बहुत खुश होते हैं और दोस्तों अपनी खुशी जाहिर करते हैं तो दोस्तों कुछ ना कु आप लोग अपने वयवार में बहुत ही मंदार रहते हैं इसलिए शारी गर्ष जो है आपकी नेचर को पशंद करती है और आपको यह लग्यां भी पशंद है जो कि क्रिटीव फिल्ड में होती है और दोस्तों जिन में ज्यादा एटिटूर भी नहीं होती है दोस्तों आप ल कितना भी टेंशन और कितना भी चिन्टाए क्यों नहीं हो आपका वेबार शभी को बहुत ही ज्यद्या पशंद होते हैं और शबी लोग आपके ऊपर बहुत ही जल्दी आकरशित होते हैं ये दोस्तों आप लोग मुद्दिवान होने के शास साथ एवार कुशल भी होते हैं एक बात आपकी और है कि आप जब भी दुखी होते हैं तो दोस्तों आप लोग किशी जबी अपने दुख का कारण जल्दी नहीं बताते आप अपनी अपना जो दुख है जल्दी किसी से भ करते हैं और च्टूप-चाप आप अकियले बैठ कर अपना आशु बहाते हैं दोस हो आप में कमेंड करके बताये साठी में कि बता रहें क्या यह सच है यह फिर नहीं दोस्तों कमेंड को अपने करीबी लोग ही जो है वो ज्यादा तर कष्ट देते हैं दोस्तों एक बात पर गौर करिएगा कि बाहर की लोगों से तो आप निकटने पड़ लेंगे बाहर की लोग अगर आप से आपको चोट पहुंचाए तो दोस्तों का श्रमना आपको कर लेते हैं लेकिन दोस् बार अपमान विवा है आपकी मान श्रमन को अपने ही लोगों ने बहुत बार ठेज पहुंचाई है लेकिन दोस्तों आज हम आप शी एक शवाल कर रहे हैं जो आपके शाथ हो रहा है आकिर आपके शाथ होता ही रहेगा अगर हां तो दोस्तों कब तक होता रहेगा आकिर तक या जालिम दुनिया आपका फाइदा उठाते रहेगी आपको धोखा कब तक मिलता रहेगा जया दोसों आखिर कब तक आपकी इमोशन की आपकी फिलिंग की कदर नहीं होती आपके जियोन में अभी तक आपको वश्रफलता नहीं मिल पाई है जिसके लिए आप कारी कर रह हैं जे दोसों आपको हर चीज में शंगर्श का शामना करना पड़ता है आपका हर काम शंगर्श से ही पूरा होता है आपको जो चीज प्राप्त हुई है वह भी बहुत शंगर्श और आपकी कड़ी महनत से ही आपको प्राप्त हुई है दोसों आपने किशी से भी अपने कि करके खुद की दिन रात एक करके जाग जाग कर आपने जो भी शुपलताएं हैं उन्हें हाशिल किये हैं लेकिन दोस्तों फिर भी यह दुनिया आपकी शुपावनों की कदर नहीं करती और दोस्तों आपको थोड़ी शुपलता क्या मिल जाती है कि यह दुनिया आप से जनने लगती है आपको नीचे गिराने की कोसिज करने लगती है पिछले कुछ शालों शे आपकी आर्थिक जिति में भी भरी गिरावट आई है जो दोस्तों आपको बता दी कि आपका जिवन मानो पूरी तरह शेह बिखर गया है दोस्तों आपको मैं बताना चाहूंगा कि लोगों में लोगों ने मन शे कभी भी आपको नहीं पोचा आपको मन समान नहीं किया उपर शे आप से या लोग मिठा मिठा बात करते हैं लेकिन अंदर शेही यही लोग आपके उपर क्या करते हैं यह तो आपको खुद पता ही होगा। जिया दोसों आप भी इनके बारे में अच्छी तरीके से जानते हैं। जिया लोग अंदर शेह आप शेह नफरत भी करते हैं। जिया दोसों इसका यह यह कारण हो शकता है कि आ दिल में कोई भी पाप नहीं चुपाते हैं यह दोस्तों अपने अंदर दिल में आप कोई भी बात नहीं रखते और इसी वैवार के चलते लोग आपको अंदर यह अंदर पशन नहीं करते दोस्टू मैं आप शी कहना चाहूँगा कि आप यशादत को बिलकुल भी ना बदलें दूसरी लोग चाहे किसी तरव हो लेकिन दोस्टू आप उपनी आदत बिलकुल ना बदलें क्यों दोस्टू आपकी यही आदत आपको लोगों से अलग बनाती है आप पर हमेशा से लोग अलग-अलग इंजाम भी लगाते हैं आपने जिसको अपना मान शमान दिया है उन्होंने ही आपको टाइम टाइम पर शाथ छोड़ा है दोस्तों आप हमें कमेंड में बताईएगा क्या मैं गलत बहुता हूं आपने जिनका भी शाथ दिया है आज वो आपको पुछता है क्या वो आपकी मुश्किल समय में आपसे कंदे मिला कर खड़ा है क्या जिन दोस्तों इन शबी का जवाब मिलेगा नहीं दोस्तों आप बिल्कुल भी निराश ना हो दिल छोटा ना करें आपको हम बता दें कि आपके लिए जो आने वाला शमय होगा दो आपके लिए कुछ इस परकार चैंज होने वाली है जिसे दोस्तों आपकी जुनकाल में खुशियां ही खुशियां रहने वाली है जिसे दोस्तों हम आपको बता दें कि बगवान शिंदेव का शिरबाद अब आने वाले शमय में आपके उपर पढ़ने वाले हैं एक बात य पजाएं देती है जिन्होंने भी आपके इशात गलत किया है जिन्होंने भी आपका अपमान किया है और दोसों जिन्होंने भी आपको ठेश पहुंचाई है दोसों उनका हिशाब बगवान शिर्देब अविश्करेंगे आपको इशिप इतना करना है कि आपको इशा लोगों शे दूरी बनाकर रखने हैं जिया हां दोसों इस बात को आप जरूर ठान लें कि आपको इसे लोगों से बात बिल्कुल भी नहीं करनी है हो शके तो आप इंशे अपना रिस्ता ही तोड़ दें जिया दोसों लेकिन अगर कोई ऐसी बात है कि आप इसी रिस्ता नहीं तोड़ हो जिया दोसों आपकी पतनी अगर आप शे दूर नहीं जा रही है तो दोसों आप इतना तो कर ही शक्ते हैं कि आप इनसे बात भी करना बन कर दें जिया दोसों जितनी भी होश के कम से कम बात करें क्योंकि दोसों जाहिर शी बात है कि आप में भी अब बहुत कुछ शेहन क करने की भी हद होती है और कोई लिमिट होती है कोई शीमा होती है शादी दोसों आपको बता दें कि जब यह लोग आप से तमिश्य बात नहीं करते हैं आपका दर्द नहीं शमझते हैं आपकी फिलिंग्स को ठेस पहुंचाते हैं यह के हैं तो आपको मान शमान नहीं देते है तो दोस्तों ऐसे लोगों से आपको कुछ करना नहीं है शिर्फ आपको इनसे दूरी बना कर रखनी है जिया दोस्तों बाचसित आपको इनसे बिलकुल ना करना है और शादी दोस्तों आपको बताती हैं कि आपको निराश होने की कोई भी आखशकता नहीं है तो दोस्तों जब भी आपके शाहत गलग हुआ है तो दोस्तों आप मान लिजीए कि ये आपके जीवन की सीख है बांकी दोस्तों बगवान शर्देव आपके शाहत है और आपका कल्यान करने के लिए आपके सबी कारियों में शुपलता दिनायन के लिए बगवान शर्देव आपके कारियों में आपके शाहत रहते हैं बिल्कुल यह को कारे सब्सक्राइब को याद करते हैं तो इसी प्रकार आप आप उन्हें हमेशा याद किज़ेगा कि कुछ यह आपके नई को शॉपकार ही आपको देने वाले होंगे दोस्तों अंत में आप शिबस यही निवेदन है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब किजिएगा शाद इबेल आइकन को पेश करकी और परशलेट किर दिएगा जे दोस्तों इससे हमारी आने वाली वीडियो आप तो सबसे पहले पहुचेंगी धन्यवाद